मैं हूँ आप टीचर मुवी नबारी और आप देख रहे हैं एफर्ट साइस इसी वीडियो और आप देट के लिए आप हमारे वेब साइट चीजिब कर सकते हैं इसके अलावा आप हमें हमारे पेस्बुक पेस्बर भी फालो कर सकते हैं आज के इस क्लास में हम फिवuan टेबल पे बात करेंगे फिवर टेबल की मदद से हम बहुत बड़े डाटा ठेबल में से सब टेबल बना सकते हैं अगर हमें किसी एक फिल्ड का डाटा चाहिए तो हम उसका टेबल क्रियाट कर सकते हैं जैसे अगर मेरे पास जो टेबल मुझूद है इसमें मेरे पास 15 एटम सेल हुई हैं जिनमें से LG, DEL और HP के लेपटॉप सेल हुए हैं इनमें भी तीन मॉडल हैं I5, I3 और I7 कलर भी तीन हैं Black, Silver और Red Conditioning में दो हैं Brand New और Second Hand उसके बाद इनकी प्राइस है अब अगर मैं यह देखना चाहूँ कि मेरे टोटल LG की कितनी सेल हुई है तो मैं जैस्ट LG पे चेक करूँगी और LG का ही टेबल बना सकती हूँ कि मेरे LG की कितनी एटम सेल हुई है उसमें I-5 और I-7 या I-3 कितने थे उनमें कलर कितने थे और उसकी प्राइस कितनी थी अगर मैं जिस्ट Dell का बनाना चाहूँ तो मैं डैल का बना सकती हूँ अगर मैं कलर वाइस टेबल बनाना चाहूँ मेरे टेबल vorm में ơnगें मैं अब मैं इसको select करूंगी हूँ हूँछ काने की बाद ग्लिक करूंग फिर्टेबल के अप्षण पर क्लिक करूंगी तो स्क्राव छोग हानगा तो मैं इसको पहले ही टेपल में कनवर्ट कर कर सकी हूं इसलिए यहां रेंज में टेबल टू शो हो रहा है और मैंने से रेंज नहीं थी तो ये मुझसे दिरेंज पूछ रहा होता इसके बाद नेकst है new वरक्षिट और इक्सिटेंड वरक्षिट के आप अपसे प्रेऻाना चाहते हैं यह नुवरक्षिट scripture बना चाहते हैं मैं new worksheet select करूँगी क्योंकि मैं existing worksheet select करती हूँ वैसे आप existing worksheet भी select कर सकते हैं अपनी जरूरत के मताबिक लेकिन उस सुरत में बाद वो टेबल इसी के उपर ही आ जाते हैं और confusion हो जाती है तो उस तरह से new worksheet लेना ज्यादा best रहता है और आप ज्यादा conveniently work कर सकते हैं मैं new worksheet select करती हूँ और okay करती हूँ तो आप देखें new worksheet में मेरे पास यह पेवर टेबल का option आ गया और यहां मेरे पास जो मेरे टेबल में field थी वो मुझे नजर आ रही है मेरे पास serial number की field थी name of product था model color condition और selling price और अगर मैं इसके नीचे आओं तो मेरे पास यहां चार options हैं पहला filter का है column row और values filter में मैं अगर किसी option की filtration करना चाहती हूँ तो वो मैं इसमें drag करूंगी और अगर मैं जो data देखना चाहती हूँ जो जिस चीज़ का मैं table बनाना चाहती हूँ मैं इसको row wise देखना चाहती तो मैं इस option को drag करके अपनी row में drop करूंगी लेकिन अगर वोही data मैं column में देखना चाहती हूँ तो मैं इसको column में drop करूंगी अगर मुझे अपने data की quality values देखनी है तो मैं इसे row या column में drag करूंगी और अगर मुझे अपने data की quantity value देखनी है कि वो कितनी मिकदार में मुझू उसकी numerical values देखनी है तो फिर मैं इसे values के option में track करूँगी और अगर मैं इसे drag ना करना चाहूँ तो मैं यहां check लगाऊ तो भी यह चीजे मेरी row में add हो जाएगी मैं यहां पर check लगाऊँ तो आप देखे name of product मेरी row में add हो गया इस वकत मेरी product तीन नाम से मुझूद है Dell HP और LG अब मैं इनके color देखना चाहूँ कि इन में कितने color मुझूद है तो अगर मैं इस पर tick करूँ तो यह row में ही मेरे सामने आ जाएंगे Dell में में मेरे पास black और silver color है H3 में मेरे पास black red और silver color है और LG में red और silver color है इन तीनों में यह चीज़े मुझूद हैं लेकिन अगर मैं color को column wise देखना चाहूँ तो मैं इस color के option को यहां से drag करते हुए column में drag करूँगी तो यह यहां शो होगे black red silver और अगर total आ रहा है अब अगर मैं इनकी quantity देखना चाहूँ यह मैंने इसकी quality देखी है कि इसमें कौन-कौन से color मुझूद हैं तो मैंने इसे column में drag किया अब इसी color option को दुबारा अगर मैं value में drag करूँ तो आप देखें इसकी quantity भी मेरे पास आगी कि डैल में हमारे पास तीन black color है दो silver color है हमारे पास एक black दो red दो silver color है और LG में हमारे पास चार red और एक silver color है और यह total इनका show हो रहा है और अगर मैं incredible color wise रही model wise बनाना चाहती हूँ तो मैं यहां color से check हटा दूँगी तो आप देखें तमाम color गाइब हो गए और अब मैं यह model pick check लगाऊंगी तो यह यह model show हो रहे है कि डैल में i3 कितने है i7 कितने है hp में i3 कितने है i5 i7 कितने है और अगर मैं इनको quantity देखना चाहूं तो मैं model को यहां से drag करते हुए value में add करूंगी तो आगे इनकी quantity आ गई और अगर मैं model को row wise नहीं column wise देखना चाहूँ तो यह मैं model को यहां से drag करूंगी column में drop करूंगी तो आप देखें नहीं यहां शो हो जाएंगे अगर मैं मॉडल की से चेक अटा दूँ तो यह कलर वाइस टेबल मेरे पास मुझूद रह जाता है अब अगर मैं किसी आप्शन की फिल्ट्रेशन करना चाहती हूँ अगर मैं कंडिशन की आप्शन को उठा कर फिल्टर में ड्रॉप करूँ तो आप देखें इसका अफेक्ट मेरे टेबल पर नहीं आया बलके टेबल के ऊपर मेरे पास एक चोटी सी बार शो हो रही है कि मैं इसकी कंडिशन के हसाब से कर रही हूँ अब अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो मेरे पास यहां पर तीन आप्शन आ रहे हैं अब यहां मेरे पास कुछ भी शो नहीं हो रहा लेकिन अगर मैं स्लेक्ट मुल्टिपल एटम पर चेक लगाँ तो आप देखें यहां भी मेरे पास चेक बॉक्स शो हो जाएंगे अब अगर मैं जस्ट ब्रैंड न्यू देखना चाहती हूँ कितने हैं मैं आलपे से चेक अटा दूगी और ब्रैंड न्यू पर चेक लगाँगी ब्रैंड न्यू पर चेक लगाके ओके करूँगी तो आप देखें मेरे पास जितनी ब्रैंड न्यू एटम है ब्रैंड न्य हैं और अगर मैं इस पर दुबारा क्लिक करऊ और मैं सेकंड हैंड का अलग से टेबल बनाना चाहूं तो मैं यहाँ पर क्लिक करऊंगी ब्रैंड न्यू से चेक हटाऊंगी और ओके करऊंगी का अब देखिए सेकंड हैंड मेरे फास जू क्योंकि जब हम एक्ष्वल में काम कर रहे होते हैं To sometimes किसी कमपणी की सेट से रिल dub के रिक रपोर्ट बना रहे होते हैं या उसकी प्राइश से रिल अरड़ेड़ रिकरट बना रहे होते हैं। तो हमारे तो अगर हम वैसे लिक्किया बनाने बैठें तो हमें हप तो लग जाएंगे लेकिन पेवर टेबल की मदद से यह हम काम बहुत जल्दी और तेजी से कर सकते हैं जैसे ह्हिआ हमने पर टेबल क्रीट किया है हमारे पास डोव तेब कर दो अगर मैं में पर टेबल क्रुक करो यहाँ पर एक्टिव फील्ड शो हुरी है कि जो नमर में उसमें इस्वीर नेंम्मॉडल कलर किंडिशन और से सलिंग प्राइस है उसके बाद यह group option है तो यहां से हम different field को group कर सकते हैं उसके बाद insert slicer, insert timeline का option है तो यह दोनों option जो है वो insert tab में मुझूद है हम इने वहां से handle करेंगे उसके बाद refresh option है यह जो हमारे पेवल table है यह auto update होता है हम अगर अपने original data में कोई changing करते हैं तो वो यहां पे show हो रही होती है जैसे मैं अगर अपनी sheet 1 पे आती हूँ और sheet 1 पे आते हुए यहां एक और cell add कर लेती हूँ यह मैंने एक और row अपने table में add कर लिए और उसके बाद मैं sheet 2 पे आती हूँ sheet 2 पे आऊँ तो मेरे पास सभी इसमें कोई changing नहीं आई अगर मैं analysis के tab में आती हूँ और यहां refresh option पे क्लिक करूँ option की मदद से हम उसे change कर सकते हैं इस वक्त हम नमारा data source sheet 1 पे मुझूद है और अगर हम कोई नया paper table बनाना चाहते हैं और कोई और data source चाहते हैं तो हम यहां से change कर सकते हैं उसके बाद यह actions हैं तो इसमें clear है select है और move paper table है अगर हम इसको clear करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करें तो हमारे पास clear all और clear filter की option है अगर हम just filter clear करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं और अगर सब कुछ clear करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं उसके बाद select की option है तो यहां से हम अपने selection कर सकते हैं और अगर हम अपने pivot table को किसी और sheet पे move करना चाहें तो move pivot table की मदद से वो भी कर सकते हैं अगर मैं इस पर क्लिक करूँ यहां मेरे पास इस तरह का dialogue box आता है choose where you want the pivot table report to be placed आप अपने pivot table की report को कहां place करना चाहते हैं new worksheet या existing worksheet अगर इसी पर करना चाहते हैं pivot table convert हो गया है अब sheet 3 पे मेरा pivot table है sheet 2 पे मेरा कुछ भी मुझूद नहीं है क्यूंकि मैंने अपना pivot table sheet 2 से sheet 3 पे convert कर दिया और sheet 1 पे मेरा data source मुझूद है उसके बाद pivot chart और recommended pivot chart की option है तो इसे हम insert tab में से देखेंगे उसके बाद show option है show option से आप अगर field list, field list क्या है यह जो list हमें show हो रही है अगर आप इस field list पे click कर दें तो यह field list हमें show होना बंद हो जाएगी और show option पे दुबारा क्लिक करें और आप इस field list पे click करें तो यह field list हमें दुबारा show हो जाएगी उसके बाद इसमें बटन को option है तो इसमें से आप यह वाले button hide हो जाएंगे यहां से आप इनको hide कर सकते हैं field header अगर आप यहां प्लिक करें तो आपकी field का header hide हो जाएगा उसके पाद design tab है तो design tab में यहां subtotal का option है आप देखें यहां यह टोटल शो हो रहे हैं यह हमारे सब टोटल है और यह हमारा ग्रैंड टोटल है तो आप यहां से डिसाइड कर सकते हैं कि आप क्या चीज़ शो करना चाहते हैं क्या नहीं अगर आप यह सब टोटल शो नहीं करना चाहते तो आप यहां से हाइड कर सकते ह उसके बाद यह grand total का option है तो grand total में भी आप यहां से decide करते हैं उसके बाद report layout है तो यहां से आप report layout में change कर सकते हैं blank row add कर सकते हैं और यहां से आप decide कर सकते हैं आप इसके designing में जो भी तबदीली करना चाहें जैसे अगर मैं यहां हूं तो यहां मेरे पास different color में है इसमें से मैं जिस भी style में चाहूं अपने table को convert कर सकती हूं और इसमें अपने table को convert करने की बाद मैं यहां से decide कर सकती हूं कि मैं यह designing just header पे चाहिए column के header पे चाहिए branded row चाहिए या banded column चाहिए और यह तमाम option वही हैं जो हमने table option में देखे थे अगर आपको यह class पसंद आई है तो like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share भी कीजिए ताके वह भी सीख सके आप अपने questions और views नीचे comment box में लिख सकते हैं और अगर आपने channel subscribe नहीं किया तो please subscribe कीजिए ताकि आपको आने वाले videos का notification फॉरण से मिल सके